दोस्तों अगर कभी कोई राज्टान घूमने का प्लान बनाता है तो उसके दिमाग में सबसे पहले किस जगा का नाम आता है जैपूर जी हाँ पिंग सिटी जैपूर और बला आए भी क्यों ना क्योंकि पिंग सिटी राज्टान की राजदानी है जहां हर साल लाखों लोग इस वीडेह से भूमने आते हैं कि आप ज़ानते हैं जैपूर के उंडश्जगों के बारे में जो आपको जैपूर आकर अऐश्यक भूमनी चाहिए तो आईए जानते इस वीडिएयो में उन दश्गों के बारे में वसकार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल इंदास प्लेटिट पर जहां हम आपके लिए नौलेज और फेक्ट से जोड़ी वीडियोज लेकर आते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं इस लिष्ट में नमबर दस पर है कनक घाटी महाराजा की अबदी में यह इस्तान वाटिया की तरह था जिसमें साही परिवार एक दोस्ते के साथ वालेटी टाइम इस्पेंड करते थे और यह जगह अरियाली और भगवान के फूर्सत नजारों के लिए जानी जाती है नमबर नो पर है बिल्डा मंदिर बिल्डा मंदिर को लश्मी नराण के मंदिर के रूप में भी जाना जाता है इसका नेमाण सन 1988 में बिल्डा द्वारा किया गया था इस मंदिर के दिवारों पर देवी देवताव की सुन्दर लकासी की गई है इस मंदिर में सुकरात, क्र गुद्धा, कन्शूसियस जैसे कई एत्याशिक और आध्यात में संतों के चित्र भी देखने को मिलते हैं नमबर आट पर है एलबर्ट हो इस एत्याशिक रचना का निमाण महारजा राम सिंग दुआरा वेल्स के राजकुमार रजा एलबर्ट एडवर्ट का भारत में सवागत का दिकले किया गया था जिसके निमाण के बाद इसे राजा एडवर्ट का नाम दिया गया था और आजकल यह जगे जैपर मिूज़म के नाम से भी जाना जाता है और दोस्तों रात के समय इस जगह पर नाइटिंग शो भी किया जाता है जो देखने में बहुत आकर्शक लगता है नंबर साथ पर है जल मेल जल मेल पानी पर तेयरता जेपर का एक आकर्शन का केंदर है यह है बान सागर जील के बीचों बीच में इस्तित होने की वज़े से जल मेल को एक वाटर पिलेस भी का जाता है इसका निर्मान बर्स 1799 में महाराजा सवाई परताप सिंग ने पतक किसी करके एक लोज की रूप में करवाया था जल मेल एक पांच मंजिला इमारत है जिसकी एक से चार मंजिल पाने में डूपी हुई है और आपके अवल इसकी पांच मंजिली की देख सकते हैं इस खूपसत मेल की छट पर एक बगीचा है जिसे चमिली बाग कहते हैं जल मेल एक ऐसी जगह है जो पक्स की दर्सक लिए ए इस शांदर महल का निमान माराज सवाई जैसी मादो ने 1729 में करवाया था इस खुपसत महल में कई इमारते जुशाल आंगन और आकर्शक गार्डन है जो इसकी राश्य इतियास का गोरव है इस महल में जंदर महल, मुबारक महल जैसे मैतून महल है पांच पर है जंतर मंतर, जंतर मंतर दुनिया में सबसे बड़ी पत्थर से बनी ख़गोली वेश्चाला है जंतर मंतर का निमान नाजा सवाई जैसिंग ने 1727 से लेकर 733 में करवाया था इस वेश्चाल वेश्चाला को बनाने का उद्देश्य है अंतरिश्चो समय के बारे में जानकर इकट्टा करना और उसका अध्यन करना था जंतर मंतर विबिन वास्तो और ख़गोली उप्रोणों का एक संग्रह है जहां पर समय को मापने, जिरोगी दिशा का पता लगाने, घ्रेणों की वश्चाई का पता लगाने और तारोगों को ट्रेक करने के उपरोणों से उनिश्प्रमुक उप्रण है नमबर चार पर है नारगर फोर्ट, इस कले का निमाट, माराज जैसिंग ने 37-34 में करवाया था ये महल, शेर का पैरेदार भी माना जाता है, नारगर के नाम का मतलब होता है शेर का खिला इस कले की खास बात यह है कि इस कले पर आज तक किसी ने आगरमन नहीं किया, इस कले में बहुत से फिल्मों की सूटिंग हुई है जिनमें जोद अकबर, रंग दे बसंती, सुद देशे रोमांस, समेत कई फिल्में शामिल है अबर तीन पर है एगर को, इस कूचरत इमारत को वाई जैसिंग दित्यों द्वारा 1927 में अमेर किले की स्ट्रक्षे के लिए बनाए गया था एक किला चट्टान की सीर्ष पर बंदा हुआ, अरे बरी और विशाल जंगलों से गिरी, एक मैलनुमा सरंचना है आपको बता दे कि शांदर किले से आमेर किले तग एक दुरंग जाती है और इसे विजे का किला के रूप में भी जाना जाता है इस किले की सबसे बड़ी खास पात यह है कि इस किले में दुनिया की सबसे बड़ी तोप है नमबर दो पर है आमेर फोर्ट आमेर का किला अरावली पाड़ियों की चोटी पर इस्तित है यह किला अपनी वास्तों सिल्व गला और इत्यास के वज़े से जाना जाता है आमेर का किला वारत में इतना ज्यादा परस्यद है कि यहां हर रोज परी 5,000 लोग गुमने के लिए इस किले का नाम आमिर यानि बगवान सिख की एक नाम हम भी केश्वर पड़ा है 152 ईस्व में राजा मान सिंग ने किले का निमान किया और इस मैल में सीस मैल और दिवाने आम भी इस्तित है नमबर एक पर है हवा मेल हवा मेल का नेमान राजा सवाई परताब सिंग ने 1799 में कराय था इसका उधिश राजपूत महिलाओं को जरोकों में से सड़क पर हो रही उस्सों को देखने की अनुमती देना था हवा मेल रास्तान के सबसे प्राचिनी मारतों में से एक है दोस्तों तरेपन जरोके हैं जो मदमक्यों की छत्ते से भी मिलते जुलते हैं दोस्तों ये थी जैपूर की 10 बेस्ट प्लेसेज क्या आपने इन प्लेसेज को देखा है अगर देखा है तो अमारी कमेट सेक्शन में जरूर बताए